हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल VipinKumarAvi में। तो आज हम लोग Bihar board के आठवीं कक्षा का गणित का chapter 3 देख रहे हैं, जिसमें हम लोग एक्सरसाइज 3.2 को देखेंगे, ठीक ना। और उसमें चतुर्भुज के बारे में पढ़ेंगे और उससे संबंधित जो प्रश्न होगा उसको हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो चलिए चतुर्भुज के बारे में हम लोग समझते हैं। चतुर्भुज को इंग्लिश में क्या बोल देंगे हम लोग? क्वाड्रिलेटरल, ठीक है, क्वाड्रिलेटरल बोलेंगे। और चतुर्भुज क्या होता है उसको समझते हैं अभी। देखिए, चतुर्भुज में चार भुजा होती है, चार शीर्ष होती है और चार आकृति, मतलब क्या होता है, कोण होता है, ठीक है। तो इसको क्या क्या बोलेंगे, मतलब वैसा मतलब आकृति जिसमें क्या हो, चार भुजा हो, चार शीर्ष और चार कोण हो, तो उस आकृति को क्या बोलेंगे हम लोग, चतुर्भुज बोलेंगे, ठीक है। जैसे ये दिख रहा है, सब में चार चार भुजा दिख रहा है ना, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, सब में चार चार भुजा दिख रहा है। और देखिए इस एक इधर से पॉइंट जा रहा है और एक इधर से पॉइंट जा रहा है, यहाँ मिल रहा है, तो इसको क्या हम लोग शीर्ष बोलेंगे। तो एक शीर्ष, दो शीर्ष, तीन शीर्ष, चार शीर्ष, सब में चार चार शीर्ष है। और यहाँ एक कोण बन जाएगा, यहाँ एक कोण बन जाएगा, और यहाँ और यहाँ, तो चार कोण भी हो गया, ठीक है। तो चार कोण, चार भुजा और चार शीर्ष होगा, तो ऐसे आकृति को हम लोग क्या बोलेंगे, चतुर्भुज बोलेंगे, ठीक है। हम लोग चतुर्भुज के प्रकार देखेंगे, ठीक है। चतुर्भुज कितने प्रकार के होते हैं, छह प्रकार के होते हैं, समलंब, पतंग, समांतर चतुर्भुज, समचतुर्भुज, आयत, वर्ग, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग एक एक करके जानेंगे, ठीक है। चलिए फर्स्ट देखते हैं हम लोग। फर्स्ट क्या है हमारा, फर्स्ट है समलंब। क्या है, समलंब। फर्स्ट समलंब है, इसको देखेंगे थोड़ा और जानेंगे। समलंब क्या है, तो वैसा चतुर्भुज जिसके सम्मुख भुजाओं के दो युग्मों से एक युग्म समांतर हो, ऐसा चतुर्भुज समलंब चतुर्भुज कहलाता है। अब ये जो स्टेटमेंट दिया इसको समझने से पहले एक शब्द आ गया है समानांतर, और क्या आया है एक सम्मुख, तो ये दोनों चीज को पहले समझ लेते हैं। सम्मुख का मतलब क्या होता है, बगल वाला, ठीक है। सम्मुख का मतलब, सॉरी बगल वाला बोलना है, सामने वाला। सम्मुख का मतलब क्या होता है, सामने वाला। तो सामने वाला कहने का मतलब क्या है, इसके सामने कौन होगा, ई होगा, और इसके सामने कौन होगा, ई होगा। यानी ए बी के सामने सी डी या डी सी बोल सकते हैं, या ए डी के सामने बी सी, ठीक है। तो ये हो गया सम्मुख, इसके सम्मुख ए हो गया और इसके सम्मुख ए हो गया, ठीक है। इस सम्मुख समझ गए। अब समांतर समझते हैं, समांतर, उसके बाद इस स्टेटमेंट को हम लोग समझेंगे। समांतर समझ लीजिए, समांतर का मतलब देखिए, समांतर का मतलब क्या होता है, समांतर का मतलब क्या है, दो रेखाओं के बीच की दूरी हमेशा समान हो, अर्थात प्रारंभिक बिंदु से अनंत बिंदु तक, ठीक है। अब कहने का मतलब क्या है, इसका मतलब दो रेखा होगा, एक रेखा ए है और एक रेखा ए है, ठीक है, एक रेखा ए है और एक रेखा ए है। जहां तक इसको बढ़ाइएगा, जहां तक बढ़ाइएगा, इसका दोनों का बीच का दूरी क्या होगा, हमेशा समान होगा। तो बोलेंगे कि ए बी जो समानांतर है किसके, सी डी के, ठीक है, यानी डी सी के चाहे सी डी के, ठीक है।
कहने का मतलब क्या है, जो इसको बढ़ाइएगा और आगे ले जाएगा तो इसको भी बढ़ाइएगा तो हमेशा दोनों के बीच की दूरी कितना होना चाहिए, हमेशा समान होगा। तो कहेंगे ए बी समानांतर किसके है, बीसी के या सी डी के। जैसे आपको बताया, आप, आप आपसे हम पूछेंगे कि समानांतर आप अपने नज़र में कुछ चीज़ बताइए, तब बताइएगा कि रेल का जो पटरी होता है उनके बीच के दूरी हमेशा क्या होते हैं, समान होता है, हमेशा दूरी समान होता है, तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, समानांतर एक दूसरे के, ठीक है। तो समानांतर समझ गया। अब इसका कहने का मतलब समझिए, समलंब कहने का मतलब क्या होता है, ठीक है, उसको समझिए। तो सम्मुख और समानांतर के बाद बारे में आप लोग समझ गए, ठीक है। अब ये जो स्टेटमेंट बोला है उसको समझिए। बोला है कि सम्मुख भुजाओं के दो युग्मों से एक युग्म समांतर हो, ऐसा चतुर्भुज समलंब चतुर्भुज कहलाता है। कहने का मतलब क्या है, सम्मुख भुजाओं के दो युग्मों से, तो सम्मुख भुजा बोला है तो इसके सम्मुख कौन हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके सम्मुख कौन हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो इसके युग्म दो, दो युग्मों में से तो एक ई युग्म होगा, यु, हाँ, और युग्म का मतलब समझ लीजिए, युग्म का मतलब होता है जोड़ा, क्या होता है, जोड़ा, पेयर जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो दो युग्मों से तो एक इसके सामने सम्मुख हो गया, इसका सम्मुख ए हो जाएगा, यानी ए बी का सम्मुख सी डी हो जाएगा, तो ए एक युग्म हो गया। फिर देखिए बी सी का सम्मुख ए डी हो जाएगा, तो एक युग्म हो गया, दो युग्म हो गया, जिसमें से बोला है एक युग्म क्या हो, समानांतर हो, एक युग्म समानांतर हो तो होगा तो इस चतुर्भुज को क्या कहेंगे हम लोग, समानांतर चतुर्भुज, सॉरी समलंब चतुर्भुज कहेंगे, ठीक है। तो समलंब चतुर्भुज समझ गए। तो देखिए तो इसमें से कौन कौन, तीनों में से कौन कौन समलंब चतुर्भुज है और कौन नहीं है, देखिए देखिए तो ये दोनों के बीच में लग रहा है, इसको आगे बढ़ाएंगे और इसके भी आगे बढ़ाएंगे तो दोनों के बीच का दूरी समान लग रहा है, देखिए तो लग रहा है, तो ये दोनों के बीच का समान समान दूरी है, इसलिए क्या कहेंगे हम लोग, समलंब चतुर्भुज कहेंगे। और ये देखिए एक इधर जा रहा है और एक इधर जा रहा है, तो इसका दूरी देखिए तो पहले तो ठीक था, अब कुछ कुछ दूरी के आगे जा रहा है तो क्या हो रहा है, कुछ दूरी बढ़ रहा है, तो ये जब बढ़ रहा है तो ये दोनों से क्या होगा, एक दूसरे के बराबर नहीं होगा, बराबर नहीं होगा यानी क्या लग रहा है ये समानांतर नहीं होगा, ठीक ना। तो ई जो है ई इसके समानांतर नहीं होगा, तो क्या होगा, ई इसके समानांतर होगा, तो इसको हम लिख देंगे ए बी समानांतर सी डी, ठीक है। ए बी समानांतर क्या होगा, सी डी। ये जो है चिन्ह समानांतर का है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अब इसमें देखिए इसका समानांतर ई तो नहीं लग रहा है, ई उधर जा रहा है, और ये दोनों का बीच का दूरी देखिए तो दोनों का बीच का दूरी समान समान है, समान नहीं है तो क्या है, समानांतर नहीं होगा। लेकिन हमको क्या चाहिए, एक एक जो है युग्म हमको समानांतर चाहिए, ठीक ना, यानी एक युग्म हमको बराबर चाहिए, समानांतर चाहिए, तो एक युग्म समानांतर होगा तभी हमारा क्या होगा, समलंब चतुर्भुज होगा। तो देखिए तो ए युग्म तो समानांतर नहीं है, लेकिन यहाँ देखिए तो इसको आगे बढ़ाइएगा, आगे बढ़ाएगा, इसको भी आगे बढ़ाएगा, तो दोनों के बीच की दूरी समान लग रहा है, सीधा जा रहा है, ये भी सीधा जा रहा है, तो दोनों के बीच की दूरी समान है, यानी बीसी समानांतर एडी या एडी समानांतर बीसी बोल सकते हैं। इसको क्या बोलेंगे, बीसी समानांतर क्या होगा, एडी। तो जी ई ए, एक मतलब एक जो भुजा है, मतलब एक युग्म इसमें क्या है, एक एक युग्म भुजा इसमें क्या है, समानांतर, इसलिए क्या होगा, समलंब चतुर्भुज हो जाएगा। अब इसमें देखिए ए डी समानांतर क्या है, बी सी है। देखिए तो ये दोनों बराबर है, ए डी में चार है और बी सी में भी चार है, ये दोनों चार चार है। और देखिए ए बी भी चार है और क्या है, सी डी भी चार है, यानी डी सी भी सॉरी तीन है, ए भी तीन है और ए भी तीन है। तो इसमें दो समानांतर होगा, इसके समानांतर ई हो जाएगा और इसके समानांतर ई हो जाएगा। तो जब इसमें दो समानांतर हो, हो रहा है तो ये हमारा समलंब चतुर्भुज नहीं होगा, बल्कि ये क्या हो जाएगा हमारा, हमारा हो जाएगा समान, ये समांतर चतुर्भुज होगा, समलंब चतुर्भुज ये नहीं होगा, ये हमारा समांतर चतुर्भुज होगा। समांतर चतुर्भुज हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये हमारा इसका एग्जाम्पल नहीं है, ये हमारा एग्जाम्पल इसका जो ये है समलंब चतुर्भुज का ए और ए है, ठीक है। चलिए अब हम के बारे में देखेंगे हम लोग, तो पतंग के बारे में चलिए कुछ देख लेते हैं, समझ लेते हैं, ठीक है। जैसे पतंग के बारे में समझिए क्या होता है। पतंग जो होता है क्या होता है, इसको देखेंगे हम लोग। बसंत ऋतु में आप लोगों ने आसमान में पतंग उड़ाते हुए देखा होगा। हालांकि दिखने में ये पतंगे अलग अलग होती है, किंतु इनमें से अधिकांश एक निश्चित आकृति की होती है। पतंग की आकृति भी एक विशेष प्रकार का चतुर्भुज होती है, ठीक ना। तो पतंग का आकृति भी होता है एक विशेष प्रकार का, क्या होता है, चतुर्भुज होता है। आइए इसके कुछ गुणों को देखें। अब पतंग का गुण हम लोग देखेंगे, आसान भाषा में समझना चाहिए पतंग के बारे में। तो देखिए क्या है कि जो ई है, ई भुजा होगा इसके बराबर होगा पतंग में, ठीक ना। और ई होगा एक दूसरे का आसन भुजा कहलाएगा, क्या कहलाएगा, आसन भुजा, ठीक है। ई जो ए का आसन भुजा होगा और ये दोनों आपस में क्या होगा, ई और ई बराबर होगा, फिर ई और ई बराबर होगा, ठीक है, ई और ई बराबर होगा। और जो एक विकर्ण ई दिख रहा है, ई विकर्ण है और एक एक विकर्ण है, ठीक है। तो ए सी विकर्ण है और एक बी डी विकर्ण है, तो एक दूसरे को कहाँ समद्विभाजित कर रहा है, तो समकोण पर समद्विभाजित कर रहा है, समकोण पर समद्विभाजित कर रहा है, समकोण पर, ठीक ना, समकोण पर समद्विभाजित कर रहा है। तो यहाँ क्या होगा, 90 डिग्री का कोण बनेगा, यहाँ भी 90 डिग्री, यहाँ भी 90 और यहाँ और यहाँ, ठीक ना, समकोण पर बन रहा है इसलिए, ठीक है। अब हम लोग तीन नंबर पॉइंट देखेंगे। तीन नंबर क्या बोले हैं, समांतर चतुर्भुज देखेंगे। क्या चीज देखेंगे हम लोग, समांतर चतुर्भुज। अब हम लोग तीन नंबर पॉइंट देखेंगे, समांतर चतुर्भुज, ठीक है। देखिए वैसा चतुर्भुज जिसके आमने सामने के भुजाएं यानी सम्मुख भुजाएं के दोनों जोड़े समांतर हो, उसे समांतर चतुर्भुज कहते हैं। कहने का मतलब क्या हो गया, आमने सामने का, ठीक ना, आमने सामने का, इसके सामने ये है तो इसके आमने सामने, और आमने सामने को ही क्या बोलते हैं हम लोग, सम्मुख भुजा बोलते हैं। सम्मुख भुजा, सम्मुख भुजा को ही आमने सामने बोलते हैं, ठीक ना। बोला है ना वैसा चतुर्भुज जिसके आमने सामने के भुजा यानी सम्मुख भुजाएं के दोनों जोड़े, तो इसका ये दोनों को मिला के एक जोड़ा होगा और इसका सामने ई होगा, चाहे इसका सामने ई होगा, तो ई, ई भी मिला के एक जोड़ा, तो एक जोड़ा और एक जोड़ा, कितना जोड़ा हो गया, दो जोड़ा, दो जोड़ा हो गया। और दोनों जोड़ा होगा एक दूसरे के क्या होगा, समानांतर हो गया, यानी समानांतर बोले तो बराबर होगा। देखिए तो ई आगे बढ़ाएगा, इसको भी आगे बढ़ाएगा, तो बीच का दूरी क्या होगा, समान होगा। और इसको भी आगे बढ़ाएगा, इसको भी आगे बढ़ाएगा, तो ये हमेशा ही आगे बढ़ेगा और ये भी आगे बढ़ेगा, तो ये दोनों का बीच का दूरी क्या होगा, समान होगा। समान होने का मतलब क्या होता है, समानांतर होगा।
ठीक है। तो ऐसे चतुर्भुज को हम लोग क्या बोलेंगे, समानांतर चतुर्भुज बोलेंगे। अब इसका हम गुण देख लेते हैं, ठीक ना। सम्मुख भुजा का एक युग्म ए बी और सी डी तथा दूसरा युग्म ए डी और बी सी वो आपस में समानांतर होते हैं। कहने का मतलब क्या है, ए बी समानांतर क्या होगा, ए बी समानांतर सी डी हो जाएगा और ए डी समानांतर क्या हो जाएगा, बी सी हो जाएगा। यही बात लिखे, ए बी समानांतर क्या हो जाएगा, समानांतर का चिन्ह है सी डी तथा ए डी समानांतर क्या हो जाएगा, बी सी, ठीक है। अब देखिए अगला गुण क्या है समझिए। समानांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। समानांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो सम्मुख कोण करने का मतलब क्या है, सामने वाला। सम्मुख बोले क्या मतलब क्या है, सामने वाला। जैसे हो गया यहाँ एक कोण हो गया, एक कोण हो गया, तो एक कोण किस कोण कोण के बराबर होगा, तो सी कोण के बराबर होगा, ठीक है। तो एक, क्योंकि सम्मुख बोला है ना, सम्मुख बोला तो सम्मुख बोला तो सामने वाला, तो एक कोण के सामने कौन है, सी कोण है, तो ए कोण बराबर क्या होगा, सी कोण। और क्या बोला है फिर, एक बी कोण भी है, तो बी कोण किसे कौन कोण के बराबर हो जाएगा, तो सी कोण के, ठीक है, सॉरी डी कोण के, बी कोण किसके बराबर होगा, तो डी कोण के, ठीक है। ये हो गया। अब अगला गुण देखते हैं हम लोग। अगला गुण क्या बोला है समझिए। अगला बोला है समानांतर चतुर्भुज में आमने सामने की भुजा समान होती है, अर्थात आमने सामने की भुजा समान होती है, अर्थात ए बी बराबर क्या हो जाएगा, डीसी हो जाएगा या सी डी। ए बी बराबर डीसी लिखिए या सी डी लिखिए। और यहाँ देखिए बीसी बराबर क्या आ जाएगा, ए डी, ठीक है, बीसी बराबर ए डी, ठीक है, क्या लिख दिए यही चीज। अब देखिए यहाँ समानांतर चतुर्भुज में आसन कोण संपूरक होते हैं, अर्थात कोण ए प्लस कोण बी बराबर 180 डिग्री, कोण बी प्लस कोण सी बराबर 180 डिग्री, कोण सी प्लस कोण डी बराबर 180 डिग्री, कोण डी प्लस कोण ए बराबर 180 डिग्री। अब क्या बोला, ये जो पॉइंट बोला इसको समझिए, आसन कोण संपूरक होते हैं। आसन कोण करने का मतलब क्या है, बगल वाला, तो इसके बगल में कौन है, ए के बगल में बी है, तो ए बी कितना हो जाएगा, संपूरक का मतलब समझिए 180 डिग्री, ठीक है, 90 प्लस होगा, ठीक है, 90 प्लस होगा, ठीक है, तो क्या होगा, ये 180 डिग्री होगा। ए प्लस बी मिला के कितना हो जाएगा, 180 डिग्री हो जाएगा। फिर बी प्लस सी मिला के कितना हो जाएगा, 80 डिग्री, क्योंकि बी के आसपास में कौन है, सी है, और फिर सी के आसपास में कौन है, डी है, तो सी डी कितना आ जाएगा, 180। देखिए यहाँ लिख दिया ना, ए प्लस बी यानी ए प्लस बी 180, फिर बी प्लस सी यानी बी प्लस सी 180, फिर सी प्लस डी, देखिए सी प्लस डी 180 और डी प्लस ए 180 डिग्री हो गया। यही आसन कौन बोला है, संपूरक, यानी 180 डिग्री होगा, ठीक है। अब अगला पॉइंट क्या बोला है इसको समझिए। आगे बोला है समानांतर चतुर्भुज, समानांतर चतुर्भुज का विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करती है। समानांतर चतुर्भुज का जो विकर्ण है एक दूसरे को क्या कर रहा है, समद्विभाजित कर रहा है। क्या कर रहा है, बराबर बराबर भागों में बांट रहा है। समद्विभाजित करने का मतलब क्या, बराबर बराबर दो भागों में बांटना। तो एक भाग ये हो गया, एक भाग ये हो गया, फिर इसको ले आए तो एक भाग इधर बट गया, एक भाग इधर बट गया, ठीक है। अब हम लोग चार नंबर पॉइंट समचतुर्भुज देखेंगे, ठीक है। वैसा चतुर्भुज जिसकी, वैसा चतुर्भुज जिसकी सभी भुजाएं समान लंबाई की हो, वह समचतुर्भुज, ठीक ना, कहलाता है। कहने का मतलब इसमें क्या होगा कि चारों भुजा जो होगा समान लंबाई के होगा, ठीक है।
यानी ए ए बी बराबर सी डी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर ए डी, यानी सब क्या होगा, वो आपस में बराबर होगा। अब समझिए इसका गुण देखेंगे हम लोग, प्रॉपर्टीज इसका देखेंगे, ठीक ना। प्रॉपर्टीज क्या है इसका समझिए। समचतुर्भुज के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। अब सम चतुर्भुज के सम्मुख कोण बोला तो सम्मुख कोण बोले तो सामने वाला, तो ए का ई एगो कोण है, मान लीजिए ए कोण है, ए कोण है किसके बराबर होगा, बी कोण के, सॉरी सी कोण के बराबर होगा, सम्मुख बोला तो सामने वाला। फिर बी कोण हो जाएगा किसके बराबर हो जाएगा, डी कोण के बराबर होगा। देखिए यहाँ लिख दिए ए कोण बराबर सी कोण, आ, कोण बी बराबर कोण डी, कोण बी बराबर कोण डी लिख दिए, ठीक है। अब अगला इसका जो है गुण देखिए, अगला गुण क्या है इसको समझिए। बोल दिया है सम्मुख भुजा का एक युग्म ए बी और सी डी तथा दूसरा युग्म ए डी और बी सी आपस में समानांतर हो। अब इसका कहने का मतलब क्या है, इसका कहने का मतलब क्या है, ए बी भुजा है, ठीक ना, सम्मुख बोला है ना, सम्मुख ए बी भुजा है, इसके समानांतर सी डी भुजा का क्या होगा, समांतर होगा, ठीक है। इसके समानांतर ई होगा और इसके समानांतर क्या होगा, ई होगा, ठीक है। यही स्टेटमेंट ई गुण करने का मतलब होता है, ठीक ना। तो सम, सम, समचतुर्भुज में क्या होता है, ए बी समांतर किसके होता है, सी डी के, और बी सी समानांतर किसके होता है, ए डी के, ठीक है। अब अगला इसका गुण देखेंगे हम लोग, अगला गुण क्या है इसका। अगला गुण है समचतुर्भुज में आसन कोण संपूरक होते हैं, अर्थात कोण ए प्लस कोण बी बराबर 180 डिग्री। देखिए आसन करने का मतलब क्या आता है, नजदीकी, तो नजदीकी, तो आसन कोण क्या होते हैं, संपूरक होते हैं। आसन कोण, आसन कोण क्या होते हैं, तो संपूरक होते हैं। आसन कोण यानी ए के बगल में कौन है, बी है, तो दोनों आसन होंगे, आसन कोण क्या होंगे, एक दूसरे के आसन कोण होंगे, तो क्या होंगे, संपूरक होंगे, अर्थात 180 डिग्री होंगे। फिर बी प्लस सी क्या होंगे, 180 डिग्री होंगे। आसन कोण बुलाते हैं, इसके निकट ई है, देखिए आसन कोण यानी ए कोण, कोण बी के आसन कोण है, तो ये क्या होगा, 180 डिग्री होगा। फिर कोण बी है, कोण सी के आसन कोण है, तो क्या होगा, 180 डिग्री होगा। फिर कोण सी है तो कोण डी के होगा आसन कोण, तो क्या होगा, 180 डिग्री होगा। देखिए फिर कोण डी है तो कोण ए का क्या होगा, आसन कोण होगा। देखिए कोण ए प्लस कोण बी 180 डिग्री हो गया। फिर कोण बी प्लस कोण सी क्या होता है, 180 डिग्री होता है। फिर कोण सी प्लस कोण डी क्या होता है, 180 डिग्री होता है, तथा कोण डी प्लस कोण ए क्या होता है, 180 डिग्री होता है, ठीक है। अब हम लोग इसका अगला गुण देखेंगे, क्या बोला अगला गुण है, समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समकोण पर समद्विभाजित करती है। तो समचतुर्भुज के विकर्ण जो होता है एक दूसरे को क्या चीज पे विभाजित करती है, तो समकोण पे, यानी यहाँ पे कितना डिग्री का कोण बनेगा, 90 डिग्री का, समझ गए, 90 डिग्री का कोण बनेगा, यहाँ पर भी, यहाँ पर और यहाँ पर, समकोण पे, क्योंकि समद्विभाजित करती है, ठीक है। चलिए अब हम लोग आयत देखेंगे, आयत के बारे में समझेंगे, आयत क्या होता है।
ठीक है, समझिए अब आयत के बारे में। वैसा चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं बराबर हो तथा प्रत्येक अंतःकोण समकोण हो अर्थात 90 डिग्री का हो उसे आयत कहते हैं। आयत का आसान भाषा में कहिएगा तो आमने सामने की भुजा क्या होता है, समान होता है, और आमने सामने की भुजा समान होगा यानी ए बी बराबर क्या होगा सी डी और बी सी बराबर क्या हो जाएगा ए डी। ये भुजा समान हो गया और इसके साथ साथ क्या होगा, इसका प्रत्येक कोण जो होता है, प्रत्येक कोण कितना डिग्री का होता है, 90 डिग्री का समकोण होता है यानी 90 डिग्री का होता है, ठीक ना। प्रत्येक कोण, कोण ए भी क्या होगा 90 डिग्री, कोण बी भी, कोण सी भी और कोण डी भी क्या होगा 90 डिग्री क्या होगा, ठीक है। अब इसका गुण देख लीजिए तो आयत की सम्मुख भुजा समान होती है, यानी सम्मुख भुजा कहने का मतलब क्या, सामने वाला, आमने सामने वाला, तो ए बी से बराबर क्या होगा सी डी हो जाएगा। यहाँ लिखा हुआ है ए बी बराबर सी डी तथा बी सी बराबर डी ए, तो देखिए बी सी बराबर डी ए है तो इसके समान क्या होगा ई हो जाएगा और इसके समान ई हो जाएगा, ठीक है। अब समझिए आगे क्या बोला है, अगला गुण, आयत का प्रत्येक कोण समकोण होता है। अब प्रत्येक कोण समकोण करने का मतलब क्या, 90 डिग्री, अर्थात कोण ए बराबर कोण बी बराबर कोण सी कोण बराबर कोण डी, कितना डिग्री के बराबर है 90 डिग्री, क्योंकि प्रत्येक कोण बोल दिया 90 डिग्री की ना, इसलिए हमारा प्रत्येक कोण कितना हो जाएगा समकोण यानी 90 डिग्री का हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग अब हम लोग आयत का अगला गुण देखेंगे। अब हम लोग क्या देखेंगे, आयत का अगला गुण क्या दे रहा है, आयत के विकर्ण समान लंबाई के होते हैं अर्थात एसी बराबर बीडी। अब जो आयत में जो विकर्ण घिंचा हुआ है, देखेंगे यहाँ आयत में जो विकर्ण घिंचा हुआ है, ये जो विकर्ण घिंचा हुआ है, ये विकर्ण क्या है एसी है, यहाँ से यहाँ तक खींचा तो एसी हो गया, यहाँ से यहाँ तक तो बीडी होगा, ये दोनों का लंबाई यानी एसी का लंबाई और बीडी का लंबाई क्या होगा समान होगा। यही बात ही बोला है, आयत के विकर्ण समान लंबाई के होते हैं अर्थात एसी बराबर बीडी, ठीक है। अब हम लोग अगला गुण देखेंगे, अगला गुण क्या कह रहा है, आयत के, ठीक है, आयत के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। अब देखिए आयत के जो विकर्ण है, आयत का विकर्ण है देखिए तो एक दूसरे को समद्विभाजित करें। अब यहाँ से यहाँ काटा तो ये इधर से चल गया और ये इधर हो गया, फिर ये कर रहा है तो ये इधर हो गया, ये इधर हो गया आधा पॉइंट, ठीक है। तो यही बोला है समद्विभाजित कर रहे हैं। अब हम लोग वर्ग के बारे में देखेंगे, वर्ग क्या होता है, ठीक है। चलिए, वैसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं चारों भुजाएं बराबर हो, ठीक ना, वैसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजा क्या हो बराबर हो तथा प्रत्येक अंतःकोण समकोण हो, वर्ग कहलाता है। अंतःकोण मतलब अंदर का कोण क्या हो समकोण हो, तो क्या कहलाएगा वर्ग। यानी चारों भुजा बराबर होना चाहिए और अंदर का जो कोण है प्रत्येक कोण कितना डिग्री का होना चाहिए 90 डिग्री का होना चाहिए, ठीक है। तो क्या कहलाएगा स्क्वायर कहलाएगा यानी वर्ग कहलाएगा, ठीक है। अब चलिए इसका वर्ग का गुण हम लोग देख लेते हैं। तो वर्ग की चारों भुजा समान होती है, चारों भुजा समान होती है अर्थात ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर ए डी, यहाँ लिखा हुआ है ए बी बराबर सी डी बराबर बी सी बराबर ए डी, ठीक है। अब अगला गुण क्या है, वर्ग का प्रत्येक कोण समकोण होता है, अर्थात कोण ए, कोण बी, कोण सी, कोण डी बराबर 90 डिग्री। प्रत्येक कोण, प्रत्येक कोण की बात किया तो कोण ए हो जाएगा 90 डिग्री, कोण बी हो जाएगा 90 डिग्री, कोण सी हो जाएगा 90 डिग्री, कोण डी भी क्या हो जाएगा 90 डिग्री। यहाँ देखिए कोण ए बराबर कोण बी बराबर कोण सी बराबर कोण डी कितना डिग्री का है, 90 डिग्री का है। अब देखिए अगला गुण क्या कर रहा है, अगला गुण हम इसको समझ लेते हैं क्या बोला है। बोला वर्ग के विकर्ण समान लंबाई के होते हैं, अर्थात एसी बराबर बीडी, ठीक ना। अब जो आयत में था कि वर्ग आयत का जो विकर्ण था वो भी समान था, तो वर्ग में भी क्या होता है, वर्ग का विकर्ण में भी क्या होता है, समान होता है, यानी एसी बराबर बीडी इसमें भी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब वर्ग के विकर्ण एक दूसरे को समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, तो ये आयत में भी यही बात था, तो वर्ग में भी यही बात है क्या कि जो वर्ग का विकर्ण क्या होता है, एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, यानी एक दूसरे को समद्विभाजित करने का मतलब क्या है, एक दूसरे को आधा आधा भाग में, मतलब बराबर बराबर दो भागों में बांट देता है, ठीक ना। कहने का मतलब ये समद्विभाजित मतलब दो भागों में बराबर बराबर बांटना, ठीक ना, समद्विभाजित कहलाता है। चलिए तो हम लोग छवो चतुर्भुज को देख लिए हैं, अब इससे संबंधित प्रश्न को हम लोग देखेंगे, ठीक ना, क्या प्रश्न है उसको हल करेंगे हम लोग। प्रश्नावली 3.2 को अब हम लोग देखेंगे, ठीक है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, समलंब समलंब ए बी सी डी में कोण ए बराबर 100 डिग्री तथा कोण बी बराबर 110 डिग्री है, तब शेष दोनों कोणों की माप क्या होगी। तो ये हमसे क्वेश्चन बोल रहा है कि ई कोण दे दिया 100 डिग्री, ई कोण दे दिया 110 डिग्री, तो ई और ई कोण के मान को बताना है। चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। देखिए जैसे देखिए यहाँ चूंकि ए बी सी डी एक समलंब चतुर्भुज है, ठीक ना। अब ए बी सी डी समलंब चतुर्भुज है तो हम जानते हैं ए बी सी डी समलंब चतुर्भुज है, तो ए बी सी डी समलंब चतुर्भुज है तो इसमें क्या होगा कि सम्मुख भुजा जो होगा, सम्मुख भुजा के दो युग्म इसमें होता है, जिसमें से एक युग्म होना चाहिए समानांतर। क्या होना चाहिए, समानांतर होना चाहिए, किसमें, समलंब में, ठीक ना। समानांतर होना चाहिए समलंब में, एक भुजा क्या होना चाहिए, समानांतर होना चाहिए, तो ई भले एक युग्म यानी एक जोड़ा समानांतर होना चाहिए, तो ए समानांतर मतलब ए बी समानांतर किसके हो जाएगा, सी डी के हो जाएगा। देखिए वही बात लिखिए, ए बी समानांतर सी डी, ठीक है। अब यहाँ देखिए फिर बोला है चतुर्भुज है, सॉरी समलंब चतुर्भुज है, तो इसमें क्या होता है कि आसन कोण जो होता है, ठीक ना, समलंब चतुर्भुज का जो आसन कोण होता है वो संपूरक होता है। क्या होता है, संपूरक होता है। कहने का मतलब क्या होता है, कोण ए प्लस कोण डी या कोण बी प्लस कोण ए जो होता है उसका मान कितना होता है, 180 डिग्री होता है, ठीक है, 180 डिग्री होता है। आसन कोण होता है ना, कोण ए प्लस कोण बी या कोण ए प्लस कोण डी जो होता है, इसमें क्या होता है, समलंब में आसन कोण होता है, यानी 180 डिग्री के बराबर होता है।
ठीक है, तो कोण ए प्लस कोण डी बराबर 180 डिग्री है, ठीक है, तथा कोण बी प्लस कोण सी क्या हो जाएगा, कोण बी प्लस कोण सी क्या हो जाएगा, 180 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। इसका आसन कोण हो जाएगा ई और इसका आसन कोण क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, हमको क्वेश्चन में क्या दे दिया है, कोण ए बराबर 100 डिग्री तथा कोण बी बराबर क्या क्या दे दिया है, 110 डिग्री। ध्यान दीजिएगा यहाँ 110 होगा। कोण ए बराबर 100 दे दिया है, कोण बी बराबर कितना दिया, 180 डिग्री दे दिया है, क्वेश्चन में ही दे दिया। तो इसको हम सॉल्व करेंगे, या हमको निकालना है कोण डी या कोण सी निकालना है। तो क्या करेंगे, देखिए कोण डी निकालना है तो हम जानते हैं दोनों का योग, कोण ए प्लस कोण डी का योग कितना होता है, 180 डिग्री होता है ना। देखिए कोण ए प्लस कोण डी का योग कितना 180 डिग्री होता है, ठीक है। तो कोण ए देखिए, तो यहाँ फॉर्मूला ही देखिए, कोण ए प्लस कोण डी, कोण ए प्लस कोण डी जो ये फॉर्मूला है लगल, इसको हम क्या करेंगे, डी को ए साइड ही रख लेंगे और 180 इस साइड ही बराबर के रहेगा, और इसको हमको इसको इधर भेज देंगे तो इधर आएगा तो माइनस में आएगा। गौर से देखिए, ई इसको देखिए गौर से, दोनों का मान 180 डिग्री होता है। तो हम क्या किए, कोण डी को इधर ही छोड़ दिया, कोण बी को इस साइड ही छोड़ दिए, और कोण ए को इधर ले आया, तो कोण ए इधर प्लस में था, आगे नहीं कुछ तो क्या है प्लस है, और इधर प्लस में था, इधर लाइन से माइनस में हो जाएगा, ठीक है। अब कोण डी का देखिए, कोण डी को इधर ही छोड़ दिया, कोण ई 180 जो है 180 को ऐसी छोड़ दिया, कोण ए का वैल्यू दिया हुआ है देखिए तो, तो कोण ए का वैल्यू कितना है, 100 डिग्री है। अब कोण डी का वैल्यू हमको निकालना है, तो कोण 180 डिग्री में से 100 डिग्री घटाइएगा तो कितना बचेगा, 80 डिग्री आएगा। तो कोण डी हमारा निकल गया, यही ना निकालना था हमको, तो कोण डी हमारा कितना हो गया, एक कोण डी हमारा हो गया 80 डिग्री, तो एक को निकल गया, अब निकालना है हमको कोण सी। फिर यहाँ ध्यान दीजिए, कोण बी प्लस कोण सी, कोण बी प्लस कोण सी दोनों का ये क्या है, आसन कोण है, आसन कोण का वैल्यू हम जानते हैं कितना 180 डिग्री होता है, तो ये यहाँ उठा लेंगे यहाँ पुट कर देंगे। अब देखिए यहाँ क्या किए हम लोग, समझिए, यहाँ देखिए इसको क्या किए हैं, इस समीकरण को यहाँ बैठा दिए। गौर से देखिएगा, हमको जो निकालना है उसको इधर ही छोड़ दीजिए, जो नहीं निकालना है उसको इधर भेज दीजिए। तो हमको सी निकालना था, सी को इधर ही छोड़ दिए, आई बराबर के इस साइड तो एक सौ अस्सी था था। अब क्या किए हैं, बी को हमको नहीं निकालना था, हमको सी को निकालना था, इसको छोड़ दिए इधर, इसको इधर भेज दिए, ये प्लस में है तो इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, ठीक है। यहाँ देखिए माइनस में हो जाएगा ना। अब देखिए तो कोण बी का मान कितना दिया है, दस, एक सौ दस डिग्री दिले है। हाँ यहाँ देखिए एक सौ दस डिग्री दिया हुआ है। चलिए अब एक सौ दस डिग्री दिया हुआ है तो इसमें से यहाँ यहाँ वैल्यू एक सौ दस डिग्री रख देंगे तो घटाएंगे तो कितना सत्तर डिग्री आ जाएगा। तो कोण सी का वैल्यू निकल गया सत्तर डिग्री, ठीक है। तो कोण सी का भी वैल्यू निकल गया सत्तर डिग्री। हमको डी और सी पूछ रहा था तो डी भी निकल गया अस्सी और सी भी निकल गया क्या अच्छी सत्तर, तो दोनों का आंसर आ गया है, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर दो देखेंगे। दो क्या कर रहा है देखिए, चलिए समझिए इसको।
क्वेश्चन दो कह रहा है एक समांतर चतुर्भुज का आसन्न भुजा दो अनुपात तीन के अनुपात में है, यदि पहली आसन्न भुजा छह सेंटीमीटर हो तब उस समांतर चतुर्भुज की परिमिति क्या होगी। ठीक है, इसको भी हम लोग समझते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर दो सॉल्व किए हम लोग। बोला है कि आसन भुजाओं का अनुपात कितना दे दिया है, दो तीन अनुपात दो। आसन भुजा करने का मतलब क्या होता है, अगल बगल, बगल बगल का ना, यानी इसके नजदीकी हो जाएगा, इसके नजदीकी, तो एक भुजा ही है, इसका आसन भुजा कौन हो जाएगा, ई हो जाएगा। तो हम एक भुजा ले लिए है ए बी, ए बी का आसन ले लिए है बी सी, ठीक ना, तो ए बी का आसन ले लिए है क्या चीज, बी सी ले लिए हैं। अनुपात में दिया है तो अनुपात को हम बटा में लिख सकते हैं, क्या चीज में लिख सकते हैं, बटा में लिख सकते हैं। तो ए बी आसन, ए बी अनुपात बी सी हम लेते तो हम इसको क्या कर दिए, बटा में करते हैं। ए बी अनुपात क्या हो गया, बी सी कर दिए हैं, और जो अनुपात दिया था इसको बटा में लिख दिए, तो ए बी का वैल्यू हमारा तीन होगा, बी सी का वैल्यू कितना होगा, दो। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, हमको दिया था क्या चीज, आसन भुजाओं का अनुपात ये दिया था। अब ये चीज है हम लोग निकाले हैं, ए बी जो दिया था क्या चीज, ए बी, ए बी आसन भुजा बी सी हम लोग ले लिए है, इसको बटा के रूप में लिख दिए। ठीक है, अब समझिए यहाँ ए बी क्वेश्चन में बोला है कि प्रथम जो भुजा है छह सेंटीमीटर है, तो प्रथम भुजा यही ना है, इसको हम लोग छह सेंटीमीटर यहाँ रख देंगे। बीसी का तो वैल्यू नहीं दिया है, देखिए बीसी का तो वैल्यू नहीं दिया है, यहाँ सिर्फ बोला है कि ए मतलब क्या है, ए, मतलब आसन भुजा का अनुपात सिर्फ दिया है, तो आसन भुजा को ई ले लिए, ई ले लिए। देखिए तो आसन भुजा जो हम जैसे लिखे तो वैसे लिख दिए हैं, ठीक ना। अब देखिए इसमें इससे गुना करिएगा तो बारह होगा, छह दूना बारह, तीसरा तीसरी गुना करेंगे तो फिर इसमें इससे गुना करेंगे तो तीन गुने बीसी हो जाएगा। ठीक है, अब बीसी को जिसको हमको निकालना है उसको जस को तस छोड़ दीजिए ना, तो बीसी को ऐसे ही लिख लिए और क्या किए, इधर बारह था, बारह था ये था और इधर तीन गुना में था तो इधर जाएगा तो भाग में आएगा। अब काटे तो बीसी हमारा निकल गया कितना, चार सेंटीमीटर निकल गया, चार सेंटीमीटर निकल गया ना बीसी। देखिए बीसी निकल गया। अच्छा एक चीज हम लोग जानते हैं, कौन सा चतुर्भुज दिया है, आए समांतर चतुर्भुज दिया है। तो समांतर चतुर्भुज में क्या होता है, आमने सामने की भुजा क्या होता है, समान होता है, यानी सम्मुख भुजा जो होता है क्या होता है, समान होता है। तो बीसी के समान, बीसी हमारा चार निकला है, तो देखिए तो बीसी जब चार निकला है तो हमारा एडी भी चार हो जाएगा, ठीक है, और ए बी छह है तो हमारा सी डी भी क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। देखिए बीसी अभी निकाले हैं ना चार, तो बीसी जब चार है तो हमारा ए बी क्या हो जाएगा, सॉरी ए डी भी क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। और ए बी तो क्वेश्चन में ही छह दे दिया है तो हमारा सी डी भी क्या हो जाएगा, यानी डी सी भी छह हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए समांतर चतुर्भुज का परिमिति पूछा था, परिमिति क्या होता है, कुल भुजाओं के माप का योग होता है। कुल भुजा के माप का योग को हम क्या कहते हैं, परिमिति कहते हैं। तो ए बी का माप और बी सी का माप और सी डी का माप और ए डी का माप, तो ये चारों भुजा का माप को हम जोड़ देते हैं, यानी योग कर देते हैं तो हमारा परिमिति निकल जाता है। तो ए बी जोड़ बी सी जोड़ सी डी जोड़ ए डी, यानी A A B B C C D जोड़ ए डी। अब देखिए तो ए बी का वैल्यू कितना है हमारा, छह है, बी सी का वैल्यू कितना है, चार है, और सी डी का वैल्यू कितना है, सी डी छह है और ए डी का वैल्यू चार है, तो जोड़ेंगे तो कितना आएगा, बीस सेंटीमीटर निकल गया। और बीस सेंटीमीटर निकला, हमरा क्या पूछा था, परिमाप पूछा था ना, यानी परिमाप या परिमिति बोल लीजिए, तो क्या है, हमको परिमाप पूछा था तो ये हमारा निकल गया परिमाप कितना, बीस सेंटीमीटर, तो हमारा आंसर आ गया। ठीक है, अब हम अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है उसको देखिए। समांतर चतुर्भुज का एक कोण 120 डिग्री है तो उसके बाकी तीनों कोण की माप क्या होगी। समानांतर चतुर्भुज दिया है, उसका एक कोण का वैल्यू दे दिया 120 डिग्री, तो बाकी तीनों कोणों का वैल्यू पूछ दिया। चलिए समझिए, समानांतर चतुर्भुज है और समानांतर चतुर्भुज के एक कोण का वैल्यू दे दिया है 120 डिग्री, मान लीजिए ए का ही दे दिया है 120 डिग्री। ठीक है, अच्छा हम जानते हैं समानांतर चतुर्भुज में आमने सामने की, मतलब समानांतर चतुर्भुज के सम्मुख भुजा क्या होता है, समान होता है, यानी आमने सामने की भुजा समान होता है। तो ए बी बराबर बी सी हो जाएगा, बी सी बराबर ए डी। ठीक है, चलिए और सम्मुख कोण जो क्या होता है, समांतर चतुर्भुज में सम्मुख कोण क्या होता है, बराबर होता है, यानी कोण ए कोण किसके बराबर होगा, सी के, कोण बी किसके बराबर होगा, कोण डी के। यहाँ देखिए हम क्या लिए हैं, कोण सी बराबर दे दिया है, चूंकि कोण ए बराबर दे दिया है 120 डिग्री, इसलिए कोण सी बराबर कितना हो जाएगा, 120 हो जाएगा, कोण सी भी कितना हो जाएगा, 120 हो जाएगा। क्या चीज से, सम्मुख कोण से, क्योंकि सम्मुख कोण क्या होता है समांतर चतुर्भुज में क्या होता है, बराबर होता है। ठीक है, तो कोण ए हो गया 120, तो कोण सी भी क्या जाएगा 120 हो जाएगा सम्मुख कोण से। अब कोण डी देखिए, कोण डी, कोण डी अब हमको निकालना है, क्योंकि चारों बोला है, चारों बोला है तो कोण डी अब हम निकालेंगे। देखिए हम जानते हैं समांतर चतुर्भुज में क्या आता है, आसन्न कोण क्या होता है, संपूरक होता है। आसन्न कोण क्या होता है, संपूरक होता है, अर्थात कोण ए प्लस कोण डी, कोण ए प्लस कोण डी कितना हो जाएगा 180 डिग्री। ठीक है, कितना हो जाएगा 180 डिग्री होना जाएगा। ए और ये दोनों को जोड़ के कितना हो जाएगा 180 डिग्री होगा। तो देखिए तो जरा ध्यान दीजिए, डी का वैल्यू 180 में से हम 120 घटा लेंगे तो ई ना रहेगा, डी ना निकल जाएगा। ये दोनों का वैल्यू होता है 180, तो 180 में से ये घटा लेंगे तो हमारा डी नहीं आ जाएगा। तो 180 में से हम कोण ए निकाल लेंगे तो बचेगा से क्या आ जाएगा हमारा डी निकल जाएगा। तो 180 में से हम क्या निकाले, ए निकालें, तो ए देखिए तो कोण डी बराबर 180 माइनस ए कर दिए, 180 घटे ए का वैल्यू कितना दिया है 120 दिया है, तो हमारा निकल गया कोण डी, कोण डी कितना हो गया 60 डिग्री। अब यहाँ ध्यान दीजिए, कोण डी जब 60 डिग्री हो गया तो इसके सम्मुख कोण कौन है, बी, तो बी भी अभी नहीं निकला है तो सम्मुख कोण से ये भी 60 डिग्री हो जाएगा, तो कोण बी भी इसलिए क्या होगा, सम्मुख कोण से कितना हो जाएगा 60 डिग्री हो जाएगा। तो हमारा एक आंसर ई हो जाएगा, एक आंसर ई हो जाएगा और एक आंसर और क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया। कोण सी भी क्या हो गया 120 डिग्री हो गया सम्मुख कोण से, कोण डी निकला है हमको आसन्न कोण से 60 डिग्री और कोण बी भी निकला है हमको सम्मुख कोण से 60 डिग्री। ठीक है, तो ये भी आंसर आ गया। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन नंबर हम लोग चार देखेंगे। चार क्या कह रहा है इसको समझिए जरा। चार क्या कह रहा है, एक चतुर्भुज समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई 6 मीटर है एवं 8 मीटर है, तो उसके प्रत्येक भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। एक समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई, ठीक है, 6 मीटर है तथा 8 मीटर है, तो उसके प्रत्येक भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। देखिए यही क्वेश्चन है, बोला है क्या चीज क्वेश्चन नंबर चार में, क्वेश्चन नंबर चार में क्या बोला है ऐसा समझिए इसको, कि एक विकर्ण का लंबाई आठ सेंटीमीटर सॉरी आठ मीटर तथा दूसरा का विकर्ण का लंबाई छह सेंटीमीटर है, तो प्रत्येक भुजा की लंबाई बताइए, यानी इसका और इसका और इसका और इसका लंबाई बताना है। और किसमें, किसमें बोला, समचतुर्भुज में, समचतुर्भुज में बोला, ध्यान दीजिएगा इसको, ये बात को हम लास्ट में जिक्र करेंगे आंसर लिखते समय। ठीक है, चलिए हम जानते हैं कि समचतुर्भुज में क्या होता है, चारों भुजाओं जो होता है समान होता है। क्या होता है, समान होता है। और जो इसका विकर्ण होता है समकोण पर समद्विभाजित करता है। क्या होता है, समद्विभाजित करता है, यानी बराबर बराबर दो भागों में बांटता है। ठीक ना, बराबर बराबर समद्विभाजित करता है यानी बराबर बराबर दो भागों में बांटता है। तो मान लीजिए ई जो है विकर्ण, बीडी विकर्ण मान लीजिए कि आठ दे दिया है तो चार ही चार ही हो जाएगा, समद्विभाजित करता है ना, तो आधा आधा बांटता है तो चार ही हो जाएगा, चार ही हो जाएगा। फिर एसी विकर्ण जो है छह दे दिया मान लीजिए तो तीन ई और तीन ई हो जाएगा, हो जाएगा। तो अब हमको बोला क्या है कि प्रत्येक भुजा की मान बताइए। ठीक है, तो इसको मान इसका निकालने के लिए हम लोग एक रूल होता है उसको फॉलो करेंगे, जिसको बोलते हैं हम लोग पाइथागोरस प्रमेय। क्या बोलते हैं, पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय। देखिए अब प्रत्येक भुजा की वैल्यू निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इस सब में से कोई एगो खांच के उठा लीजिए, कोई एगो त्रिभुज उठा लीजिए। देखिए तो यहाँ एगो लग रहा है एगो त्रिभुज बन रहा है, देखिए तो एक त्रिभुज बन रहा है, तो इसमें से ए उठा लीजिए, चाहे ई ई ई कोई उठा लीजिएगा। चल मान लीजिए हम यही उठा लिए, ये वाला उठा लिए। देखिए तो ए और जो जहां काटता है, जहां ये समद्विभाजित करता है, उस बिंदु को हम लोग ओ मान लिए। क्या मान लिए? ओ मान लिए, ठीक है। ध्यान दें, यहाँ ओ मान लिए। तो इसको हम निकाल लिए, तो निकालने के बाद हमारा हो गया कौन, ई हो गया ओ ए और ई क्या हो गया, बी हो गया, ठीक है। तो देखिए, तो ई देखिए ओ ए तीन दिया हुआ है, ओ ए तीन है, ओ बी चार है, देखिए तो ओ बी चार है, और ए, ए बी हमको नहीं ज्ञात नहीं है। अब ज्ञात नहीं है तो यही हमको ज्ञात करना है। आप बोल दिया है कि समकोण पर समद्विभाजित करता है, समकोण पर तो ये समकोण हो जाएगा, यानी ये समकोण हो जाएगा। और समकोण करने का मतलब क्या होता है, नब्बे डिग्री होता है, नब्बे डिग्री होता है, ठीक है। अब नब्बे डिग्री होता है तो इसको हम पाइथागोरस से कैसे निकालेंगे, इसको समझिए। पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है कि समकोण के सामने वाला जो होता है भुजा, वो होता है हमारा कर्ण। क्या होता है? कर्ण, कर्ण होता है, ठीक है। तो कर्ण क्या है? स्क्वायर बराबर लंब और जोड़ आधार का स्क्वायर होता है। क्या होता है? पाइथागोरस को होता है, कहता है कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब जोड़ आधार का स्क्वायर। तो इसमें थीटा नहीं दिया हुआ है, इसलिए दोनों में से कोई हम लंब ले लेंगे, या तो ओ भी ले सकते हैं लंब या ओ ए ले सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं। तो लंब मान लीजिए हम ओ ए ले लिए, ओ सॉरी ओ बी ले लिए, तो ओ बी हमारा लंब हो गया, ठीक है, प्लस ओ ए, ओ ए हमारा आधार हो गया। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर। पाइथागोरस कहता है कि कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर होता है, ठीक ना। पाइथागोरस क्या कहता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर होता है, ठीक है। अब इसी से इसका वैल्यू हम प्रत्येक भुजा का निकाल लेंगे। देखिए कितना आसानी तरीका से निकल रहा है। अब देखिए कर्ण को छोड़ दीजिए ऐसा ही, क्योंकि हमको यही निकालना है। ध्यान दीजिए कर्ण यही ना होगा, हमको यही निकालना है। कर्ण बोले तो क्या चीज, कर्ण बोले तो, कर्ण बोले तो क्या चीज, ए बी, और लंब बोले तो ओ बी, ठीक ना। तो कर्ण हमको निकालना है, यानी ए बी निकालना है, ठीक है, यही कर्ण हो गया, ए बी निकालना है। तो ध्यान दीजिए इस पे स्क्वायर है, इस पे भेज देंगे तो इधर रूट चढ़ जाएगा। और ओ बी का वैल्यू कितना है, ओ बी का वैल्यू कितना है, देखिए तो ओ बी चार का स्क्वायर हो जाएगा प्लस ओ ए का वैल्यू कितना है, तीन का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए तो सोलह हो जाएगा प्लस नौ बराबर कितना आ जाएगा, पच्चीस रूट में, ठीक है। अब देखिए तो ए बी का वैल्यू हमारा निकल गया कितना, पांच, रूट से बाहर आ गया तो पांच आ जाएगा, तो ए बी का वैल्यू हमारा पांच निकल गया। अब आप ध्यान दीजिए ए बी देखिए तो कहाँ है, ए बी निकल गया, ए बी पांच निकल गया, तो हम लोग जानते हैं कि सम चतुर्भुज में क्या होता है कि प्रत्येक भुजा बराबर होता है, यानी प्रत्येक भुजा क्या होता है, बराबर होता है। तो एक भुजा पांच डिग्री का, पांच, एक भुजा पांच मीटर का हो गया, तो प्रत्येक भुजा हमारा कि, कितने मीटर का होगा, प्रत्येक भुजा कितने कितने मीटर का होगा, तो पांच मीटर का होगा। तो प्रत्येक भुजा, देखिए क्या बोला, प्रत्येक भुजा ही ना बोला है, तो प्रत्येक भुजा की लंबाई बराबर कितना हो जाएगा, पांच मीटर हो जाएगा। यही हमारा आंसर हो गया। I hope कि आपको समझ में अच्छी तरह से आ रहा होगा। यदि समझ में नहीं आ रहा होगा तो video को पोस्ट करके फिर से रिपीट करके देखिएगा, ठीक है। अब हम लोग आगे समझते हैं। पांच नंबर क्वेश्चन क्या करा है इसको देखिए। पांच नंबर क्वेश्चन कह रहा है एक आयत और समांतर चतुर्भुज में क्या समानता है, समानता और एक और क्या अंतर है, लिखिए। तो क्या समानता है और क्या अंतर, यानी क्या बराबरी का है और क्या बराबरी का नहीं है, ये पूछ रहा है। तो चलिए इसका आंसर दे, देखते हैं हम लोग। देखिए तो आयत और क्या है समांतर चतुर्भुज, बराबरी और जो बराबरी नहीं है उसको हमको देखना है। तो आयत में सम्मुख भुजाएं बराबर होती है, ठीक ना। आयत में क्या होती है, सम्मुख भुजा बराबर होती है, कहने का मतलब आमने सामने की भुजा बराबर होती है। तो समांतर चतुर्भुज में भी सम्मुख भुजा क्या होती है, बराबर होती है। इसमें भी आमने सामने की भुजा क्या होती है, बराबर होती है या समांतर होती है, ऐसा बोल सकते हैं, ठीक है। आयत के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। आयत के जो विकर्ण होते हैं एक दूसरे क्या करते हैं, समद्विभाजित करते हैं। तो समांतर चतुर्भुज के भी विकर्ण क्या होते हैं, एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। तो ये तो समानता था। अब देखिए आयत का प्रत्येक कोण समकोण होता है, अर्थात नब्बे डिग्री का होता है। दो को समानता है, देखिए दो को समानता है और तीसरा का देख रहे हैं जो समानता नहीं है। तो आयत का प्रत्येक कोण समकोण होता है, अर्थात नब्बे डिग्री के होता है, ठीक है। अब देखिए जबकि समांतर चतुर्भुज का प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री का नहीं होता है। जानते हैं ना कि समांतर चतुर्भुज का क्या होता है, प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री का नहीं होता। क्या होता है, तो सम्मुख कोण होता है संपूरक। आयत का क्या होता है, सम्मुख, सॉरी सम्मुख बोल रहे हैं, सॉरी, आसन्न कोण होता है संपूरक। क्या होता है समांतर चतुर्भुज में क्या होता है, आसन्न कोण जो होता है संपूरक होता है, अर्थात 180 डिग्री का होगा। तो जरूरी नहीं कि एगो 90 डिग्री का होगा और दूसरे को 90 डिग्री का होगा, कोई ज्यादा तो कोई कम हो सकता है। इसलिए हम कहते हैं कि आयत का जो है प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है, आयत का प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता ही है, लेकिन समांतर चतुर्भुज का जो है कोण 90 डिग्री का प्रत्येक कोण नहीं होता। तो ये जो है इसमें समानता नहीं है, अर्थात आयत में देखिए एक कोण नब्बे डिग्री क्या होगा, यानी प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री क्या होगा, और जबकि समांतर चतुर्भुज में प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री का नहीं होगा। आई होप कि आज का video आपको पसंद आया होगा। यदि पसंद आया होगा तो video को लाइक कीजिएगा, जैसे ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, ठीक है, और कमेंट कीजिएगा, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि आपको video का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले, ठीक है। तो आज के लिए बहुत धन्यवाद, thank you.